तो आईए करते हैं आखडों की बोचार क्योंकि यहाँ पर सिर्फ सियासी बाते नहीं होती हम आखडों के लेंज से लोक्रियता में उच्छाल या गिरावट पर अनालिसिस करते हैं तो सबसे पहले तीन राज्यों के नतीजे क्या कह रहे हैं आईए करते हैं शुरुआत और सबसे पहले आपको दिखाते हैं पूर्वोत्तर में 2014 से लेकर अब तक राज्यों की स्थिती क्या हो रही है एक इस पॉलिसी जो प्रधानमंती नरेंद्र मोदी की है क्या वो बीजेपी के लिए रंग ला रही है तो सबसे पहला डेटा आप देख रहे हैं कहां एक राज्य से 2014 में बीजेपी की शुरुआत हुई थी 2019 आते आते मामला कहां तक पहुँचा और अब 2023 में मामला कहां पर पहुँच रहा है ये देखिए 2023 आते अतोलोंडे साहब भारतिय जनता पार्टी ने पूर्वोत्तर के राज्यों में अपना पर्चम लहरा दिया कहीं गटबंदन में कहीं अपने दम पर इन सब पर चर्चा करेंगे लेकिन अब जल्दी से आपको नतीजे दिखा देते हैं कि सीटे कितनी आई है त्रिपूरा में इघाले और नागलन में बीजेपी की त्रिपूरा के नतीजे जहां पर बीजेपी प्लस आईपी एफटी 33 सीटे लेफ प्ल प्लस कॉंग्रेस गटबंदन में इस बार चुनाओ लड़े थे जो की धुर विरोधी थे एक दूसरे के लेकिन इस बार चुनाओ में एक साथ आए कि बीजेपी को बाहर करेंगे लेकिन 14 में सिमट कर रहे गए टीमपी टिप्रा मोथा नए नवेले प्रोध्योत मानिक्ये की पार्टी जिसने ग्रेटर टिप्रा लैंड की मांग पर आदिवासी क्षेतरों में खास तोर पर सपलत हासल की और पहली ही बारी में 13 सीटे वो ले आए है जली से वोट प्रतिशाद दिखा दीजे त्रपूरा में किसको कितने वोट इस बार मिले है तो त्रपूरा में वोट शेर आप देखिए बीजेपी गटपंदन का 2018 में 51 पीस दी था लेकिन इस बार 2023 में 40 पीस दी है 36 सीटे पिछली बार बीजेपी को अपने दम पर आई थी इस बार सीटे भी घटी है वोट प्रतिशाद भी घटा है लेकिन इसकी बड़ी वज़ा है तिपरा मोथा जिसने 13 सीटे हासल की है लेफ्ट कॉंग्रेस के गटपंदन को 42 पिछली बार आई थी लेकिन इस बार लुड़क कर पहुँच गए है 25 तीज़ी पर अब हम आपको दिखाएंगे नागालेंड के भी नंबर्स क्योंकि नागालेंड में पहले से ही गटपंदन था है NDPP के साथ भारते जनता पार्टी का एक बार फिर सपष्ट जनादेश है 60 है यहाँ पर मैजिक नंबर 31 है लेकिन उससे कहीं जादा बीचेपी के गटपंदन को और याद रखिए यह इसाई बहूल राज्य है जहाँ पर 60 में से 37 सीटों पर इस गटपंदन का कबजा हुआ NDPPF के 2 कॉंग्रेस शुन अन्य 21 लेकिन याद रखिए त्रपूरा अगर एक बार फिर से हम आपको बताएं तो पिछली बार 0 सीटे आई ती कॉंग्रेस को इस बार गटबंदन में 3 सीटे आई है त्रपूरा में अब हम आपको जल्दी से वोट पसेंटेज भी दिखा देंगे और उसके बाद मेगाले जटुईसा राज्य और कॉंग्रेस सागमा अलग से गए चुनाओ में 26 सीटे उनकी आई है बिजेपी की 3 आई है पिछली बार 2 थी और वहीं कॉंग्रेस की 5 सीटे यहाँ पर आई है यह लुडखे हैं 21 से पिछली बार 21 सीटे कॉंग्रेस की आई थी मेगाले में लेकिन इस बार वो लुड़क कर 5 पर पहुँच गये हैं और अन्य की सीटे आप देख रहे हैं 25 अब हम आपको रिपोर्ट कार्ड दिखा दे रहे हैं मेगाले में कॉंग्रस का रिपोर्ट कार्ड क्या कहता है 18 में 21, 23 में 5 अब अगला राजे रिखाईए वोट प्रतिशत जो घटा है वो 28, 25 पीज़दी से 13 पीज़दी पर कॉंग्रस पार्टी का रहे गया है पूर्वोतर के राजियों में एक वक्त पर कॉंग्रस पार्टी का दबदबा चलता था कॉंग्रस का खाटा नहीं खुला है ना गलान में ना गलान का रिपोर्ट कारड है ये कॉंग्रस पार्टी का वहीं तिरपुरा में पिछली बार खाता नहीं खुला था इस बार उन्होंने सीचे हालिस की है अब हम आपको जल्दी से तीन आकड़े और दिखाने वाले हैं कि 2024 के पहले क्यूंकि कॉंग्रेस बार-बार कह रही है इसको एक्स्ट्रापुलेट करके आप मत पहुंची है 2024 पर भी तो बड़े-बड़े राज्यों में चुनाओ होने वाले हैं जिसमें राजस्तान है, मध् 2023 में चुनाओ होगा अब हम आपको दिखा देते हैं स्टी सीटे क्यूंकि देखे पुर्वोत्तर के राज्यों में स्टी सीट अगर आप सिर्फ तृपुरा की बात करें तो लगभव 32 पीसदी आबादी वहाँ पर आदिवासियों की है 18 पीसदी शेडूल कास्ट की है 50 पी सीटे थी अलाइंस में जब लड़े थे तो 18 सीटे आई थी बीस में से लेकिन फिर भी तिप्रा मोथा की सफलता के बावजूत 6 सीटे यहाँ पर बीजेपी गटबंदन को मिला है 2018 में 10 सीटे अपने दम पर बीजेपी लाई थी सिर्फ स्टी इलाकों में सीटे उपर अब हम आपको मेघाले का दिखा रहे हैं नागालें का भी स्टी सीटे दिखा दे रहे हैं जिसके बाद हम चर्चा की शुरुवात करेंगे क्योंकि यह संकेत साफ है कि क्या जो शडूल ट्राइब है उनका विश्वास बीजेपी में हो रहा है 2018 में मेघाले में 0 सीटे आई थी और 2023 में भी 0 सीटे आई है तो यहाँ पर जो शुजूल ट्राइब सीटे वहाँ पर नहीं सफलता मिल रहे है लेकिन नागालें में बरकरार रखा है बीजेपी ने सीट में 11 सीटे पिछली बार उनकी आई थी और एक बार फिर से 11 सीटे उनकी आई है इस बात